Hi guys, पेटा आज का session आपका सबसे important session यह chapter का, इसमें हम लोग finally वो method सीखने वाले हैं, जो आप लोगों को आगे भी आप इस्तमाल बहुत ज़्यादा करने वाले हैं, पेटा ये उन numbers के लिए भी रहेगा जिनका proper square root नहीं निकल रहे हैं, बट हम लोगों को square root approximate निकालना है, ठी findings, square root by, square root by division method, division जैसे आपको करते हैं वैसा है, पर थोड़ सा अलग है, ठीक है, अब यह आपको कई सारे questions आपको practice कर आओगा भी, आपको कई सारे questions homebug में मिलना आ ले हैं, आपको क्या करना है बेटा, इन सब numbers का square root निकालना है, by division method, आपको prime factorization से, repeated subtraction से नहीं निकालना है obviously यहाँ पर repeated subtraction से निकालना है, तो मरी जाओगे, उसे तो वैसे यह निकालना है, हमें काई से निकालना है, अभी prime factorization नहीं, मैंने आता है आपको by division method, बेटा देखो, हम जो जब divide करते हैं तो हम लोग कुछ ऐसा लिखते हैं, dividend यहाँ पर अंदर लिखते हैं, diviser यहाँ लि पड़ेगे, तो prime factorization जैसा क्या, ने बेटा, prime factorization जैसे दो दो के pair नहीं, मेरा बोलने का अतलब है, देखे, right side से यह दो number से एक pair बना लिए, यह दो number से एक pair बना लिए, खत्म, यह ऐसे pair मुझे बनाने पड़ेगे, चलो ठीक है, अब आगे क्या, अब बेटा देखो, आप आपको कोई एक ऐसा number यहाँ पर लिखना है, मानला आपने लिखा 7, तो आपको वो 7 यहाँ पर लिखना पड़ेगे, जो number मैंने यहाँ लिखा है, वो ही number आपको यहाँ लिखना पड़ेगा, उन दोनों का product इसके या तो बराबर होना चाहिए, इससे काम होना चाहिए, ठी 16 वो भी चल जाएगा, यहाँ तो मैंने 5 लिख जिया, 5, 5 जा 25, नहीं, यह नी चलेगा, आपको क्या बोला, उससे कम चाहिए है, या बराबर चाहिए, तो 4 लोगा मैं, तो 4, तो यहाँ पर 4, 4 जा कितना होगा है, 16 होगा है, सप्राक्ट किया, 23 में तो 16 सप्राक्ट किया, तो कितना होगा है बच्चा मेरा, perfect, वो बच्चिया है मेरा 7, अब इसापन डिविजन में लाते हैं नीचे, यहाँ पर देखो यह पैर बना हुआ है ना यह, तो यह दोनों का पैर एक साथ नीचे आएगा, 7, 0, 4, तो अब आगे क्या, अब देखो बेटा, यहाँ का जो य हो गया मेरा, ठीक है, अब क्या, अब डबा, डबा, तो मतलब क्या, यहाँ पे डबा बनो, यहाँ पे डबा बनो, यहाँ पे डबा बनो, तो यह क्या हो रहा है, बता तो हमेरो जो, अब बेटा, डबे में, यह वाले डबे में, और यह वाले डबे में, आपको सेम नंबर आपस लिखना है, मतलब अगर आपने ये डब्बे में लिखा 3, तो यहाँ पर भी आपको लिखना पड़ेगा 3, यहाँ पर लिखा आपने 5, तो यहाँ पर भी आपको लिखना पड़ेगा 5, तो कोई भी नमबर लिख सकते हैं, नहीं बिटा, आपको ऐसा नमबर लिखना रह यह वैसा मुझे कोई नंबर देखना है अब देखो बेटा मैं हिट एंड ट्राइल से ही कर रहा हूं इस चीज़ों मैं को यह तो दिख गया है 85 फाइजा कुछ 400 से उपर जाएगा परस चीज़ों आप यहां पर यहां पर यहां पर 8 लॉट इसना पड़ेगा तो आप लोगे 88 जा तो यहां पर क्या लिखूंगा, मैं यहां पर 8 लिखा, यह इसके 8 से कोई रिलेशन नहीं था बेट उसका, यहां पर भी 8 लिखा, माइनस 704, 000 आ गया, तो मेरा फाइनल आंसर कहां गया, अंडर रूट ओफ 2304, इसका स्क्वेर रूट गून रहा था था न, वो बन गया मेरा 48, सर कुछ नहीं समझा, जानता हूं मैं, अब देखो बेटा, बापस से, अपन करते हैं, थोड़ा बहुत मैचुर्टी बढ़ना श 23 है, उससे कम आएगा, 55, 25 ज्यादा हो था, इसलिए मैंने 4, 16 किया, तो यह कितना हो गया, 7 हो गया, फिर यह नीचे लाए, तो नीचे पैर में आता है, यह हो गया, अब यही जो था, नंबर, उसका यूनिट स्प्लेस, ने 4, मैंने आइड किया, तो कितना बन गया, यह 87, मैं 8 जा नहीं करूँगा, यह नंबर और यह नंबर सेम रहेगा, तो दून्टे मुझे मिला 88 जा, यह मेरा आंसर आ रहा है, 704, तो यह 000 हो गया, तो मेरा अंडर उट अब 23, 04 की वालियो गिती, 48, बहुत चांस है, अभी भी आपको बहुत confidence नहीं आयो, एक बार के लिए 3, 2, 4, 9, यह अभी मैं करके रिखा लगा आपको, वो ही धाचा बनाया, 3, 2, 4, 9 लिखा मैंने, पैरिंग किया, यह पैर बन गया, यह पैर बन गया रहा, अब क्या करूँगा, पहले यहाँ पे नंबर, यहाँ पे नंबर सेम होगा, 4, 4, 16, 5, 5, 25, 66, 36, क्या बेस्ट हुआ, यह पैर, वो ही नंबर को, का यूनिट सेम को आध किया, 5, 1, ओगया, 10, अब क्या, डबादबा, यहाँ पे डबादबा, यहाँ पे डबादबा, यहाँ पे डबादबा, अब मुझे सोचना पड़ेगा, तो देखो, में वैसे दिख रहा है, 1, 2, 7 7 दा, बट आप लोगो, यह जो नंबर है उन दोनों का प्रोड़क्ट यह नंबर के बाराबाँ अच्छे यूनिट्स ते तो 1033 भी करूंगा तो मेरा एंडिंग आंसर 9 से एंड होगा तो मैं आपको समझाता हूं अगर मैं 1011 करूंगा तो आंसर एंड ऊंसे होगा 102 2 तूज़़्य एंड वो्यर्क सब्सेत ग्राब़्क्ट से होगा तो टीक है 1033 आंसर आणनेन नैन से होगा तो ह५ैक्ष ए ये भी काम का निया रहा है, 1077-49, हाँ सरी, ये हो सकता है, तो एक बाँ मैंने 1077-4977, हो गया सर, तो यहाँ पर एगा 107, ये जगा 7, मैंने 749, 0000, तो आंसर क्या होगा मैं 3249, कंडरू खित्ता हो गया बेटा, ये, 57 हो गया, ये, ये कोई काम का नहीं बचता मेरा, ठीक है न समझा क्या हुआ है, चलो, एक बाँ इसको pause करो, और solve कर लो, थोड़ी ज़्यादा maturity अब आ रही होगी, मुझे पता है, अब यह आ देख question, 27225, 27225, पैरिंग करना शुरू किया, ये दो का पैर बना, ये दो का, तरीक तो अकेला बच गया, कोई भात नहीं तो ये अकेला क पैर, तक है, अब देखो ऐसे मत करना पैरिंग बिटा, ये दो का, ये दो का, ये धो का, ये खेला, ऐसा नहीं होता है, right to left जाना पड़ता, ये 2 का पैर, ये 2 का पैर और ये, तक है, अब देखो, मेरा क्या होगा, 1, 1 जा होगा, 2 to 4 जाता है, तो ये 1, 1 जा, minus 1 क्या किया, प्र नूर्ट दर्च इस नी के है यहां पर पॉर। हमें, कि ये ending with 2 है, तो क्या लोगा, पेटा, ये चीज़ सिर्फ आखरी जब digits लाता हूँ ना, मीचे जब आखरी में finally 25 नीचे लोगा, तब use करूगा मैं, तिक है, अब देखो, अब मुझे hit and trial करना ही पड़ेगा, 25, 5, 125 होता है, तो 5 से उपर जारोगा, 26, 6, 36, 3, 12, 15, 15, हो सकता है, 27, 7, 49, 4, 14, 18, ये तो नहीं है, तो 26, 6 लेना पड़ेगा, 156, तो 26, 6, 156, कितना बज्या का सारे, 12, कटा, 6, ये 1, ये हो गया, अब क्या, अब ये जो नंबर है, पुरा 26 लेना पड़ेगा, 26 का यूनिट से लेना, 6 है, उसको अड़ेगा, प्लस 6, कितना हो गया पड़ेगा, 32 हो गया, अब क्या, बापस से होई, डबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब 12 प्रस 1 15 तूला देखो 1625 आगया मेरा अंसर यहाँ पे 5 डाला यहाँ पे 5 डाला मायस 1625 0000 तो मेरा अंडर रूट of 27225 27225 यह वाल्यू 165 आगया simple देखो थोड़ी maturity धिये दिरे बड़े की मैं जामता हूं इसो करो आपनो अब गाइज नेक्स वाल आपने खुझ से ट्राइ करो 390625 इसको एक बार खुझ से पॉस्ट करके ट्राइ करो ध्यान से स्टेप बाई स्टेप करो क्या आंसर आएगा ठीक है पॉस्ट करो इसको ट्राइ करो चलो गई क्या हो जाएगा बच्चा यह पैर तो यह बनाएगा 390625 पैर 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 ठीक है अब क्या तब पैर दिख रहा है 6 6 जा 36 यह बच्चा 3 यह नीचे लाए 0 6 अब क्या आप है यह यूनिट स्पेस वाले को आड़ कर देते ते 12 हो गया फिर क्या है डबबा डबा तो मैंने 122 था यहां पर भी निखने के निखने के कोशिश थिए और हो रहा है वह थो 244 थी क्या है तो माइनर 244 थी हो जाएगा कितना 2 यह जाए कितना 6 ठीक है अब क्या पर यहाँ पर यहाँ पर यूनिट प्रेस ने इस टू था उसको आड किया तो बंद करता 124 फिर डब्बा और यह डब्बा होने बारा था और यह मेरा 25 यहाँ पर नीचे आ गया ठीक है अब क्या दोहां डब्बों में सेम नंबर 6225 हो गया यहाँ पर आगया 5 यहाँ पर भी आगया 5 6225 गया 0000 अब अब देखो यह डेसिमल है 51.84 लिखा हुआ है यह थोड़ा नया concept बहुत different नहीं है, simple सा ही है कुछ नहीं बैटा, वो यह ऐसा बनाना पड़ता है 51.84 अब क्या है decimal से यहाँ पर left side में जाते हैं जाते हैं पैरिंग करना पड़ेगा इन दोने कैसी पैरिंग होगी और फिर decimal से right side में जाते होगे पैरिंग करना पड़ेगा, यह नहीं होगी मतलब मान लोगा अब मेरा कोई नमर था 1234567.89 ऐसा होता, तो मैं पैरिंग कैसे करता है पहले यह दो, फिर यह दो, फिर यह दो यह के लिए रह गया, फिर decimal के right side में यह दो की, ऐसी पैरिंग करता था मैं, ठीक है न, तो यहाँ पर यह पैरिंग किया, मैंने जाला करके दिखा दे रहा आपको मैं 7, 7, 49 लोगा मैं देखे, 7, 7 ता, माइनस 49 इतना होगे, 2, फिर क्या है सब देखो, पैर तो यहाँ पर 7 की add तो यह होगे कितना 14 यहाँ पर डबा, यहाँ पर डबा अब जैसे आप decimal, जैसे division में भी कहते है decimal आ रहा है, तो यहाँ पर अपर decimal डाल देगे नीचे क्या आगया decimal 84 नहीं, बस 84 आगया अब क्या, यह वाला number, यह नमबर सेम, तो दू डाल दिया मैंने, यह 2, 2, 72, 2 जा कितना हो जाएका मेरा, अच्छा 2, 2 से नहीं 44 होगा, क्या होगा 51.84 सही है नहीं, मैं को देखना पड़ेगा पर जोड़ेगा, हाँ सही है हाँ, सही तो था 2, 2 जा, 142 2 जा, 482 तो यह आंसर जाएका 284 सप्रैक्स हुआ 0000, तो मेरा आंसर अंडरूट ऑफ 51.84 कितना हो गया है, 7.2 हो गया है, देखो एका बताता हूँ 51.84 ता पैर किया है, यह पैर बना फिर डेसिमल के बाद में राइट से नहीं जाशी हो गया तो यह पैर बन गया, तो 7 7 सा, माइनस 49 तो यह 2, आपको जब दिखरा है डेसिमल आप नीचे ला रहर हो यहा है, यहाँ पर डेसिमल डाल दो तो यहाँ पर यह प्लस 7 किया 14 हो गया, डबबह यह 2 142 नोचा April 284 यह यहाँ पर डेसिमल डालने जा भीना है, तो यह जाएगा 000, तो आंसर किया हो 7.29, इसको एब खुच से पॉस से करो, इसको पैरिंग बनाने में शायद से एकदम दे क्लिक नहीं हुआ, खुच नहीं को 7.29 है, डेसिमल के लेफ्ट सेड में गया, तो इसका कोई एक पैर ऐसे ही बना, और यह इन दुनों का पैर बन गया, अब देखो, 3 चीज़ा 9 जाद हो तो नहीं, पर 47, 7 दा हो सकता है, 49 प्रस 4, 28, 32, हाँ सर, तो यह 7, यह आप भी 7, माइनस 3, 29, जी 0, 0, 0, जीको अंडरूट और 7.29 की वालिफिच्च हो गई, 2.7 हो गई है, सिम्पल है ना बेटा मेथ्ट, यह मेथ्ट बहुत काम गा है बच्छा, इसको थोड़ा अच्छे करना है, ठीक है, चलो, इसको पॉस करो, इसको सॉल परो, गाइस, नेक्स, 31.36, ठीक है, पॉस हरके खुच्छा ट्राए करो, इसको, ठीक है, 31.36, पहले यहां का पैर बन गया, पर यहां का किया, 5, 5 is a, माइनस 25, बचा कितना, 6, 36, 36 को नहीं चलाया, एक देसेंबल आना पड़ा, ठीक है, बहुत बचुदूसा मैं थड़े, ठीक है, ठीक है, चलो, पॉस करो इसको भी, और सॉल परो, अब बेटा, simpler question, ठीक है, इसके बाद मैं आपको और मैं इसके बाद बहुत मस्त वाली चीज़ का आने लगू ये question एक मक काता है आपको क्या हो रहा है, बिना calculation की मुझे square root की answer की value नहीं चीए बस मुझे बताओ, बिना calculation की कि इसमें कितने number of widgets आने वाले है square root में, तो ऐसे इसमें कुछ नहीं करना पड़ता है अपने को दो-दो के pair बना पड़ता है ये दो का pair बना, ये दो का pair बना total कितने हो गए, दो हो गए तो answer कितना जाएगा मेरा 2 यह पर इसका pair बना, इसका pair नहीं बना तो क्या 1 and a half हुआ, नहीं ऐसा नहीं तो ये भी कितने हो गए, मेरे 2 एक, दो और एक ये बन गया, total कितने हो गए मेरे 3 समझा, देखो, आपको एक random मैं बताता हूँ, एक सिर्फ जाएए 1, double, 4 double, 0, double, 0 अगर ये number है ना, इसका square root निकालूँगा, तो कितने हो गए ये 2 का पैर बना, ये 2 का पैर बना, ये 2 का पैर बना, और एक ये, total में लागे तो गए, 1, 2, 3, 4, total 4 हो गए, तो आंसरो जाएगा मेरे कितना, 4, समझा, शालो, ये वाले को भी आप लोग पास करके solve कर लिजे, अब गैस, मैं आपको सबसे जादा important वाली चीज़, जो शाय साबको 8 में काम थोड़ा काम आए, 9th, 10th, 11, 12 ने पागल समाना को काम में आना ला है, वो चीज़ में सिखा रहा हूं, तो question क्या लिखना है, लिख लिख लिजे मेसा question, find the square root of following numbers up to 2 ये 2 नहीं, 3 decimal places up to 3 decimal places, तो मतलब क्या perfect square नहीं है, नहीं perfect square root नहीं रहेगा, जैसे कि मानलो मैं बोल रहा है आपको first वाला कि मुझे square root of, sorry, मुझे square root of आप मुझे 10 बताजिए, root 10 की वाली बताजिए, up to 3 decimal places, तो देखो, अब मुझे पता है न, 3 decimal places चाहिए, मुझे 10 का मैंने लिए, ठीक है square root of 10 निकाल रहा हूँ, पहले क्या किया, 3, 3 जा, minus 9, तो बचा कितना, 1 बचा, अब बेटा, मुझे नीचे जब लाना था, pair में लाना पड़ता था, decimal के आद में कितने भी 0 डाल सकता हो अपने मन से, यह देखो, जितने 0 चाहूँ, उतने 0 डाल सकता हो ना मैं, पर मुझे आपने 3 बोले हैं न, 3 places चाहिए मुझे, 3 decimal, तो मैं 6 जिरोडा लोगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यही चीज मैं पहले ही कर लोगा, मतलब कि आगर आपने मुझे बोल दिया, 3 decimal तक के चाहिए है मुझे, वो 10 point, यह 1 decimal पे, यह दूसा decimal पे, यह 30 decimal पे, अब solve कर रहा हूँ, 3, 3 जा, यह होगा, minus 9, यह चाहिए 1, अब देखो, यह decimal आने वाला है मेरा है, यहाँ पे, डबल 0 हुआ, plus 3, कितना आगया है, यह 6 आगया है, अब क्या आसर, डबबा, डबबा, अब देखो, 62, 2 जा 1, 20, उसको उपर जाला है, मैंने 61, 1 दा लिया, तो minus 61, कितना बचा अचा, 39 बज होड़ी महराज करनी पड़ेगी, ठीक है, अब 6, 25, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, I think हो जाएगा, 36, plus 3, 12, 15, plus 1, 15, plus 1, 37, 3, 7, 5, 6, अब 6, 27, 7 जा भी देख रहा हूं, 49, plus 4, 14, 18, plus 1, 35, 42, 43, यह तो बहुत बढ़ा हो गया, तो हमें 6, 26, 6 जा लेना पड़ेगा, ठीक है, आपको इत पिड़ा, आपकी maturity धीर धीर बढ़ जाएगी, ठीक है, तो माइनस 6, ऐसे, माइनस इता जाएगा, 3, 7, 5, 6, 3, 7, 5, 6, योगया 10, योगया 9, योगया 8, 144, ठीक है, अब देखिए, यह डबल 0 भी आगे नीचे, यहापे प्लस 6 किया, तो यह 6, 32 हो चुका है मेरा, अब क्या स अब यहापे भी एक डबा और यह एक और डबा बेठा, ठीक है, देखो ऐसे 3 decimal का पूछते नहीं है, अपने ले लिया मस्ती में इसलिए इतना बड़ा बड़ा हो गया, पर ठीक करते है, अब मुझे समझ में तो आ नहीं रहा है, मैं बड़ा कोई नंबर लेके रिखता हू 8 as the 64 plus 6, 16, 22 plus 2, 18, 24, 25, 26 plus 2, 40, 48, 50, 50, 50, 62, अरे तो बहुत भी पर से लेगा है, तो छोटा नंबर लेता हूँ पई तो, ठीक है, कोई 3 लेके रिखता हूँ मैं, 6, 3, 2, 3 into 3, 9, 6, 9, 1, 8, 6, 9, 6, 9, अरे ये भी बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है, तो 6, 3, 2, 2 into 2, 6, 3, 2, 2 into 2, 4, 4, 6, ये 12, हाँ सर, अभी ये छोटा हुआ है, तो ये हाँ पर 2, यहाँ पर 2 लिखूंगा मैं, तो जो भी सप्राक्ट करूँगा, बेटा, मेरा आंसर फाइनली आने नहीं वाला है, वापस कुछ बचेगा, मुझे 4 decimal अगर बोलते हैं आप, तो मैं आपर और एफ्रोक्सिमेटली ये हो गई है, ठीक है, पेटा जैको रूट 10 थोड़ा भारी था, तो ये काम करो, रूट 10 आप लोग मत करो, और 3 decimal तक के नहीं, अपन लोग 2 decimal तक के काई रखते हैं, ठीक है, अपन रूट 10 को ये वापस तिब 2 decimal तक करने की गोश्या था, ठीक है, तो ओ क्या जागा 10, 00 और ये 00, ये 3, 3 जा, माइनस 9, ये 1 आ गया है, ये decimal आया, 00 आया, तो 3 आया, ये 6, यहाँ पर डबा, यहाँ पर डबा, 1 जा, 1 जा, माइनस 61, इतना बचा बचा बचा, ये 39 बचा, ये 00, नीचे आ गए, बचा मेरे पैर वाले, ठीक है, ये जैसी आगए, प्लस 1 किया, 62, डबबा, डबबा, I think सिग्जा किया था अपने, 626, सिग्जा 36, 312, 15, प्लस 137, ये सिग्जा, ये सिग्जा, 3756, सपराग करना है करो, नहीं करना है मस करो, कर लिते है पने बचा दो, 10, 9, 8, 144, I think 144, ना, पिछले बचा कुछ ज़र्स या था कह, नहीं, 144 य 16, हो गई है, समझाए, चलो, ये रूट 10 की वाल्यू मुझे फट से अब आप लो 2 डेसिमल ठके निकाल के दो, मुझे रूट 2 की वाल्यू निकाल के दो गया, ठीक है, चलो, पॉस कर और ट्राइक और रूट 2 की वाल्यू निकालना, ठीक है, टो डेसिमल सक्के चीए था, 2.00, 0, 0, 1, 1 जा, मैस 1, 1 हो गया, डबल 0 हो गया, ये प्लस 1, तो ये 2, यहाँ पर डबबा, ये डेसिमल आचुका था, यहाँ पर डबबा, फोर्जा करूँगा, चार 24, फोर्जा 96, ये 4, यहाँ पर डबल 0, प्लस 4, ये 28, ये डबबा, ये 141, हाँ, ठीक है, रूट 2 के approximate value 1.41 आती है, वैसे देखो, रूट 2, रूट 3, रूट 5 की तो हमको रटी भी रहती है, 9th में हम लोग रटते है, ठीक है, और नहीं यादर रत ऐसे निकाल सकते है, तो पने काम को रूट 2, अब ये स्कार रूट 3 और रूट 5 भी आपको निकाल दे काम को, पॉस रूट 2, डबल 0 नीचे आया, यहापर decimal आ गया, सोरी, डबबा हो चुगा था है, 2 ये डबबा, ये 7 रा चलता, ठीक है ना, योखो याद है, रूट C की value याद है, फट से 7 रेलिया, 27, 7 रा, 49 प्लस 4, 189, ठीक है, 189, याएगा कुछ 17, प्लस 7, 34, अब 3 रा लेना पड़े बेटा मुझे, ठीक है ना, आ, पोर्जा क्यों नहीं हो रहा है, रेक्ता है, 34, 34, पोर्जा, 16, 17, प्लस 1, 12, 13, कुछ गल्टी कहा है, बेटा मैंने, एक्षन हो जोगा है, कुछ तो भी गल्टी हुए, पक्का से, रूट 3 की value 1.73 होती है, क्योंकि अप्रोक्रोक्सिमेटली, कुछ तो भी गल्टी हुई है, मेरे साथ से, मेरी, रूट 3 की वाली निकालना है, मुझे, अप्टू 2 डेसिंबल, वन्जा, वन्जा, माइनस 1, योगे 2, डबल 0 आया है, यहाँ पे प्लस 1, योगे 2, डबबा, यहाँ पे डबा, यहाँ पे डबा, यह सेवेंजा करना पड 189, 189, 311, शाय समय कुछ गलत लिया था था, I think कुछ तो भी गलत लिया था मैंने, ठीक है, यहाँ, प्लस 7, तो यहोगे 34, यह डबबा, यह डबबा, यह डबबा, यहाँ थो 34, यहाँ पे 3, यह 3, 9, 12, प्लस 1, 11, 29, ठीक है, यह हो रहा है, बड़ मैं यह नहीं लेते यह 3, 1029, सॉल्फ किया, यह बटा, यह मैंने, यह हो गया, 71, खतम, तो मैं रूट 3 की एप्रोक्सिमेट वाली किती होगी, 1.73, ठीक है, आप रूट 5, खुछ से करके देखेगा, एप्रोक्सिमेट की आंसर, 2.52, ने, 2.32, 2.32 आता है, ठीक है, यह पॉस करो, रूट 3 करो, तो आपन लोग, रूट 5 का भी आपको दिखर कर रिखाऊंगा, अब देखे, रूट 5, 5.00, यह हो गया, बैटा, 2 जा, 4, 1, decimal, यह दो नीचे आ गए, प्लस 2, यह हो गया, 4, डबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब 2, 4, 84, यह हो गया, 16, फिज यह दो नीचे आ है मेरे, यहा प्लस 2 हो गया, डबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबा 4, 43, 3, 2, 9, 12, 12, 13, 3, 3, 3, 3, र, 13, 29, जो भी आंसर आएगा, सब्सक्राइब पांच तो 271 ठीक है तो मेरा फाइनल आंसर रूट फाइस यो रही है टीक है तो बेसिकली बेटा यह वाले इसमें हमने दो चीज़ थी रादर तीन चीज़ थी कि हमने क्या देखा स्क्वेर रूट निकालना वो डेसिमल को यह नॉर्मल नंबर का वह देखा फिर हमने एप्रॉक्सिमेट स्क्वेर रूट निकालना अभी देखा कि हमें दो डेसिमल तक हे वैसे मेज़े दो डेसिमल तक कि बोले घंधे हैं और एक हो चीज़ हमने क्या सीकि कि आगे फाइनल ही हम लोग आ देखा कि बिना अक्षुली क्यागूरेशन की हमने स्क्वेर लूट निखान है उसमें कितने दिजिट्स से एक आंग मैं फटा पर यहां के वेरीफाइ कर ले के होले हैं इब रहा हम हाओ इस में किसमें और जदे दो डिजिट्स होने ची जडिखो 48 दो डिजित्स है यहाँा ते नीजेट त साesta कि यहां पर कित्रों आचैने थे एक डोगे किंदे नटिन दिजिट्स ते था फिद्धाई बढ़िया यहां पर एक दोगे ती दcoon दिजिट्स अने टाने तीन दिजिट्स से में से डैसेंबल वाले में नहीं करना पड़े जा идет है तो अप då Kia बट है बहुत इंपोर्टेंट और एक बार आपका जमना शुरूर जाता है तो गाइस प्लीज में बेस्ट आउट अफ दूस वीडियो इसका जो हमबक मिलता है वह प्लीज कर लीजेगा और आपको पता है कि यही वीडियो में नाइन तो टेंथ वालों को भी यह सेम यही वी धूसारे घ्ड़ झारे प्लीजे क्र लाक जो हम है भीमिंट बेस्टा में टेस्टंबरह यहीं हाता है झालों कि यहीं है